किसे भी कौम दी आन ते शान उना शहीदा उत्ते निर्बर कर दी है जिनाने आपनी समुची होंद कौम नू अरपन कर दिती होवे ओ शहीद आपे दे मोह दी कैत तो मुक्त होके आपने वजूद नू कौम दे वजूद नाल जोड दिन दे हन सिक इतिहास देता वर के ही शहीदा दे लहूदी स्याही ना लिखे गए हन जिस विच चमकौर दी गड़ी वी शहादत दा जाम पीन वालिया कारण सिक इतिहास विच एक सिरमौर था रख दी है एथे ही खालसे ने दसम पाच्छा जी दे निश्चित कसोटी उत्ते पूरेया उत्रन लई एक बेहद असावा युद लड़ेया सी ते हर सिख ने सिरीगुरु गोबिन सिंग पाच्छा जी दे एक नू सवा लख नाल लोहा लैन दे कथन नू सच करके विखाया चमकौर दी जंग विच जित्ते सिरीगुरु गोबिन सिंग पाच्छा जी ने आपने दोनों वड़े परजंद बारे उत्ते तिन प्यारया दे नाल आपने कई होर सिंग वी कौम तो अरपन कीते तेक गुरु पिता जी दे इना सिंगा विच पाई संगत सिंग जी दी शहादत वी जिकर योग हैं बीबी अमरो जी अते पाई रणिया जी सिरी गुरु तेक बहादर पाच्छा जी दे बहुत ही शर्दावान शर्दालू सन जो हर वेले गुरु पाच्छा जी दी सेवा विच ततपर रेंदे सन सिखी प्रचार लई यात्रा बिबी अम्रो जी अते पाई रणिया जी ने सिरी गुरुतेक बहादर पाच्छा जी दी रहनुमाई हेट सिरी अननपुर साहिब जी तोहीं अरंब कीती सी मालवे देश दे बांगर इलाके मतुरा, कुरुक्षेतर, आगरा, कानपुर, अलाबाद आद अनेका थावा दी यात्रा कर दे हुए सिरी गुरुतेक बहादर पाच्छा जी बिहार विच पटना शेहर विखे पुझे जित्ते गुरु पाच्छा जी दे परवार दे नाल, गुरु जी दी संगत विच पाई रणियाजी अते बीबी अमरो जी वी शामलसन जिस्तों बाद सिरीगुरु तेग बहादर पाच्छा जी ने एनानू परवार दी सेवा संभाल दी जिम्मेवारी सौपी ते आप टाके असाम देश दे दोरे ते चले गए पटना साहिव विखे ही गुरु साहिव जीदी बक्षिस सदका दसम पिता जी सिरीगुरु गोबिन सिंग पाच्छा जीदे प्रकाश तेई पो 1703 बिक्रमीतों चार महीने बाद बीबी अमरो जी ते पाई रणिया जीदे ग्रह विखे पाई संगत सिंग जीदा जनम अठाई विशाख सतारा सो चोवी बिक्रमीनू होया जनम समय माता पिता जी ने आप जीदा ना संगता रख्या तिसरी अननपुर साहिब जी विखे 1699 इसवीदी विशाखी वाले दिन कलगी तर पाच्छा जी पासों ही अमरिदी दात प्रापत करके पाई संगता पाई संगत सिंग जी बन गए पाई संगत सिंग जी ने आपना जीवन मुढ तो लेके अंत तक दशमेश पिता जी दे चरना विच रह की गुजारया छोटी उमर विच आप जी ने पटना शहर विखे ही सिरी गुरु गोबिन सिंग पाच्छा जी दे नाल बाल लीला दिया खेड़ा खेड़ जी अते कोड़ेयां दी दोड विच विशेश मुहारत आसल कर लेई बाद विच आप जी सिरी गुरु गोबिन सिंग पाच्छा जी दे नाल ही सिरी अननपुर साहिव विखे आ गए पाई संगत सिंग जी बाहरी दिख वज़ों बिलकुल गुरु पिता जी तान तन सिरी गुरु गोबिन सिंग पाच्छा जी वरगे ही सन जिस करके चमकौर दी गड़ी विच दुश्मन फौज भी पुलेखा खा बैठी सूरज अस्थ होननाल जदो चमकौर दी जंग बंध होई ता गड़ी विच लगबग 14 सिंग ही रह गए सन जिना विच शहीद पिता दे सपुत्तर अते शहीद सपुत्रा दे पिता तान कलगियां वाले पाच्छा जी जंग विच जूजन लई त्यार बढ त्यार सन पर गड़ी विच मौजूद सिंगा दी बेंती ते गड़ी पिता जी ने गड़ी छड जान दे पंथ दे फैसले नू प्रवान कर लियां क्योंके सिंग समझ दे सन के जेकर गुरु पाच्छा जी दी सरीर खूंद कायम रही तां गुरु जी बिखड़े समय लई मुड तो सिख कौम नों एकत्तर कर लेंगे एसले सिंगा मुताबक सिरीगुरु गोबिन सिंग पाच्छा जी दी बेवक्च शहादत कौम लई बहुत दुख दायक ते नुकसान दायक होवेगी जिस तो बाद सिरीगुरु गोबिन सिंग पाच्छा जी ने गड़ी तो बाहर जान तो पहला आपने बचपन दे हम उमर ते हम शिकल साथी पाई संगत सिंग जी जोके हर वेले निमाने होके गुरु कार्दी सेवा विच ततपर रेंदे सन नूँ प्यारे सिक होण दा मान बक्षिश करके आपने हिक नाल लाया अते दुश्मन नूँ पुलेखे विच पौन लई आपनी कलगी पाई संगत सिंग जी दे सीज ते सजा के गुरु पिता जी ने आपने शस्तर बस्तर वी पाई साब जी नूँ बक्षिश कर थापड़ा दित्ता ते के हां कि पाई संगत सिंग जी तुसी मेरे मगरो मेरी पुशाक विच मेरे मोर्चे वाले आसन ते बैठना है ते दिन चड़े जदो मुगल फौजा गड़ी ते हमला करन ता वैरीदा डट के मुकाबला करना है जिउन्दे जी वैरी दे हत नहीं लगणा ते मैदाने जंग विच वैरी नाल जूजद्या होया शहादत प्रापत करनी है नौपो 1781 बिक्रमी दी सवेर नू जदो मुगल फौजा ने चमकोर दी गड़ी नू केरा पाया ता पाई संगत सिंग जी दुआरा पहनी होई गुरु पिता जी दी पुशाक अते कलगी ने वार वार मुगला नू गुरु पाच्छा जी दा पुलेखा पाया मुगल फौजा पाई संगत सिंग जी नू साहिब सिरीगुरु गोबिन सिंग पाच्छा जी समझ के तीरा दी बुशाड कर दिया रहियां दुजे बनने पाई संगत सिंग जी ने वी मुगला दा डट के मुकाबला कीता अते किरपान, तीरा, नेजियां आद दी वर्तो करके मुगला दे आहु लाउंदे रहे बुरी तरा जखमी होन तो बादवी पाई संगत सिंग जी आपने अंतले समय तक जिकारे गजाउंदे रहे अते साहिबे कमाल गुरु पिता जी दे हुकमा ते इन बिन पूरे उत्रे अखीर संत सिपाही गुरु पिता जी दे फल्सपे ते चल दिया होया जालमा विरुद चमकौर दी अदुती जंग लड़के ते गुरु आशे नू सर अंजाम दे के नौपू 1781 बिक्रमी नू शाहे शेंशा सत्गुरु जी दे बचपन दे प्यारे साथी पाई संगत सिंग जी शहादत दा जाम पी गए चमकौर दी जंग तो पहला पाई संगत सिंग जी ने बसी कला तो साहिब जदा अजीत सिंग जी दे नाल एक पंड़त दी कारवाली नू पठाना पासो छुडवाया पंगाणी दे युद विचवी आप जी ने आपने जोहर विखाए ते सरसा दी जंग विचवी आपनी सूर बीरता दा सबूत दितता सी पाई साब जी ने गुरु पाच्छा जी दे हुकम अनुसार मालवे विच सिखी दा प्रचार भी कीतता सी गुरु पिता जी नुँ पाई संगत सिंग जी दी वफादारी ते सूर बीरता दे पूरण विश्वास सी पाई साब जी त्यार बर त्यार पूरण खालसा सन जिस करके चमकौर दी गड़ी छड़न तो पहला गुरु पाच्छा जी दी बक्षिश परी निगा पाई संगत सिंग जी ते पई सिरी अननपुर साहिब जी विखे गुर्द्वारा गुरु के महल गुर्द्वारा सीजगन साहिब अते किला फतेगर साहिब जी दे बहुत ही नेडे गुर्द्वारा श्रोमणी शहीद बाबा संगत सिंग जी वी सुभाइमान है एस पावन अस्थान विखे सिरीगुरु गोबिन सिंग पाच्छा जी वलों पाई संगत सेंग जी नू बक्षिश होया एक इतिहासक हुकम नामा मुझूद है अते एक पुरातन इतिहासक सिरी साहिब वी सुबायमान है जो गुर्द्वारा साहिब दे लंगर हाल दी खुदाई कर दे समें 10 फुट दी डुंगाई तो तेई मार्च 2009 इसवी नू प्रापत होई सी एते एक पुरातन खुवी है इना सारियां ही इतिहासक निशानियां दे दर्शन दूरों नेडियों आयां संगता अज भी कर दिया हन सिक इतिहास विच जित्थेवी सिरीगुरु गोविन सिंग पाच्छा जीदे बहादर योद्यां अते वफादार सिंगा दा जिकर चलेगा ओथे पाई संगत सिंग जीदा नावी जरूर लिया जाएगा वही गुरुजी का खालसा वही गुरुजी की फते